हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, तुम्हारा प्यार मिल रहा है यार। जो भी वीडियोस वगैरह अपलोड कर रहा हूं बहुत ज्यादा प्यार मिल रहा है, मैं खुश हूं, इसलिए और ज्यादा कंटेंट बनाने के लिए भी आगे एनकरेजमेंट मुझे मिल रही है। तो मैं आपका भाई, दोस्त, educator of economics Love Kaushik, unit four micro economics eleventh class, आज चैप्टर टू करेंगे। ठीक है, इस चैप्टर टू में पहले बता दूं कि परफेक्ट कंपटीशन जो फॉर्म ऑफ मार्केट है उसकी फीचर्स हम कर चुके हैं। आज करेंगे market equilibrium. तो Micro Economics की फोटो भी देख लो, ये एनसीईआरटी वाली आपकी फोटो है, ऐसी सी बुक दिखती है, लेकिन हम अपने हिसाब से करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में ये पॉइंट्स मैं आपको कवर कराने वाला हूं। Market Equilibrium टेबल और डायग्राम पूरा खत्म करा देंगे। इससे रिलेटेड इक्विलिब्रियम प्राइस होता है, देन इक्विलिब्रियम क्वांटिटी, फिर एक्सेस डिमांड, एक्सेस सप्लाई, ये पांच कॉन्सेप्ट आज की क्लास में खत्म करा दूंगा। टेबल भी करा दूंगा, इनका डायग्राम भी करा दूंगा। सबसे पहले शुरुआत करेंगे Market Equilibrium के साथ। देखो गाइस, स्लाइड पे कुछ नहीं लिखा है, बस मैं आपके सामने खड़ा हूं और ये बताना चाहता हूं, मार्केट में दो तरीके के लोग होते हैं। एक सामान बेचने वाला, जिसको सप्लायर बोल सकते हो आप, प्रोड्यूसर बोल सकते हो, शॉपकीपर बोल सकते हो, सेलर बोल सकते हो। दूसरा बंदा होता है सामान खरीदने वाला, जिसको बायर बोल सकते हो या कंज्यूमर बोल सकते हो। दोनों के पास अपनी अपनी एक एक फोर्स है। बायर के पास जो फोर्स है उसको डिमांड बोलते हैं, सप्लायर के पास जो फोर्स है उसको सप्लाई बोलते हैं। तो जिस सिचुएशन में, जिस पॉइंट पे बायर और सेलर दोनों खुश हो जाएंगे, यानी सेलर की सप्लाई और बायर की डिमांड एक दूसरे के बराबर हो जाएगी, उस पॉइंट को बोलेंगे Market Equilibrium. तो Market Equilibrium सिंपल सी वो सिचुएशन जहां पर मार्केट की डिमांड और मार्केट की सप्लाई एक दूसरे के बराबर होती है, बस ये ध्यान में रखना है। यानी और ज्यादा हैप्पीनेस कैसे मैं इसको समझाऊं, समझाने का तरीका और डीप जाओ तुम। देखो, जितना बायर खरीदना चाहता है, अगर सेलर उतना ही सप्लाई कर दे तो Market Equilibrium है। या फिर दूसरा तरीका, जितना सेलर बेचना चाहता है, बायर भी अगर उतना ही खरीदना चाहे तो Market Equilibrium है। अगर इसके अटक मटक ऊपर नीचे कोई सिचुएशन होती है तो वो भी डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करते हैं Market Equilibrium. वो सिचुएशन होती है जहां पर मार्केट की डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के इक्वल होती है। फॉर एग्जांपल, मान लो बायर्स 100 यूनिट खरीदना चाहते हैं, तो सप्लायर्स अगर 100 यूनिट ही बेचना चाहते हैं तो Market Equilibrium है। लेकिन जरूरी नहीं है कि हमेशा मार्केट में इक्विलिब्रियम ही होगा। जनरली यह भी हो सकता है कि बायर्स की डिमांड सप्लायर्स की सप्लाई से ज्यादा है, या फिर यह भी हो सकता है कि सप्लायर्स की सप्लाई ज्यादा है और बायर डिमांड कम कर रहे हैं, यानी खरीदना नहीं चाहते। बेसिकली देखो, जो ये डिमांड ज्यादा वाला सीन है, ये फेस्टिवल सीजन में जरूर होता है इंडिया में। आप कोई भी फेस्टिवल ले लो, होली, दिवाली, क्रिसमस, ईद, जो भी स्पेशलिटी है इन सभी फेस्टिवल्स की, वहां पर लाइक बेसिकली हर एक फेस्टिवल पे मिठाई की डिमांड बहुत ज्यादा हो जाती है, तो सेलर के पास शॉर्टेज हो सकती है, हो सकती है। और लॉकडाउन का तुम टाइम देख रहे हो यार, अब बायर्स कुछ सेक्शन ऑफ सोसाइटी में बायर्स ऐसे हैं जिनके पास अभी इनकम सोर्स नहीं है तो वो खर्चा नहीं कर पा रहे हैं, तो उन गुड्स के लिए जो प्रोडक्शन हो रखा है उसके लिए एक्सेस सप्लाई भी है, यानी सप्लाई ज्यादा है। तो इन सभी पॉइंट्स को हम डीप डिस्कस करेंगे आज के वीडियो लेक्चर में। मैं एक टेबल का सहारा लूंगा शुरुआत में, आपको दो बातें यहां पर याद दिलाऊंगा पुरानी, एक लॉ ऑफ डिमांड और दूसरा लॉ ऑफ सप्लाई। बहुत शॉर्ट में याद दिलाऊंगा, इतना ज्यादा काम नहीं है। लॉ ऑफ डिमांड बोलता है प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होगी, या फिर इसका उल्टा भी पॉसिबल है। लॉ ऑफ सप्लाई बोलता है कि प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ जाएगी। ठीक है, तो प्राइस का डिमांड के साथ उल्टा रिलेशन है, प्राइस का सप्लाई के साथ सीधा रिलेशन है। इसके अलावा कोई अगर आपसे पूछे कि डिमांड और सप्लाई में कोई रिलेशन होता है क्या, सोचकर देखना, डिमांड सप्लाई में रिलेशन नहीं मिलेगा आपको। डिमांड और सप्लाई दोनों प्राइस से कनेक्टेड मिलेंगी, यानी दोनों का रिश्ता प्राइस से होगा। अगर इस बात को हम समझ ले कि प्राइस से दोनों का रिश्ता है, तो एक टेबल आपके सामने पेश कर रहा हूं, उससे वो पांचों कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दूंगा जो मैंने शुरू में आपको बताया था। ये टेबल है दोस्तों, स्क्रीनशॉट तब लेना जब मैं इस टेबल को भर दूंगा। ठीक है, इसकी पहली कॉलम में मैंने प्राइस लिखा हुआ है, पहली कॉलम में प्राइस है, प्राइस में मैंने प्राइस वन टू थ्री फोर फाइव तक इंक्रीज होता जा रहा है। दूसरी कॉलम में मार्केट डिमांड, तीसरी में मार्केट सप्लाई, चौथी में सिचुएशन बताऊंगा और ये जो लिखा है इसको बाद में बताऊंगा। मेरे साथ बने रहो, साथ साथ समझते रहोगे तो ओके रिपोर्ट बिल्कुल सही समझ में आ जाएगा। देखो जैसा कि प्राइस बढ़ रहा है तो यहां पर डिमांड कम होनी बनती है। अपनी मर्जी से कोई भी वैल्यूज ले लो इमेजिनरी, मैं इमेजिनेशन में जाके कुछ वैल्यूज लेता हूं। प्राइस के बढ़ने पे डिमांड की वैल्यू कम हो रही है तो मान लो 50, 40, 30, 20, 10, तो ये लॉ ऑफ डिमांड भी सेटिस्फाई हो गया। प्राइस बढ़ रहा है, डिमांड कम हो गई। अपनी मर्जी से जो मर्जी वैल्यूज मैंने ले ली है। अब यहां पर मार्केट सप्लाई की कॉलम को भरूंगा और यहां पर कुछ वैल्यूज लूंगा तो सप्लाई बढ़ानी बनती है, क्योंकि प्राइस बढ़ रहा है तो सप्लाई भी बढ़ेगी। तो शुरू में मैंने वैल्यू ले ली यहां पर 10 और 10-10 के गैप से इसको इंक्रीज करता रहा। ये वैल्यूज इसलिए इतनी इजी ले रहा हूं ताकि ध्यान भी रहे तुम लोगों को, ठीक है, क्योंकि टेबल भी एग्जाम में बनानी आ जाती है। ठीक है गाइस, तो ये नॉर्मल सी टेबल बना दी। अब यहां पर तुम्हें कुछ चीजें मैं दिखाऊंगा। पेन का कलर चेंज कर लेते हैं पहले। हाँ हाँ हाँ, ये वाला ठीक है। ठीक है, यहां पर जब प्राइस तीन रुपए है तो डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के इक्वल है, यानी मार्केट की डिमांड थर्टी है और सप्लाई भी थर्टी यूनिट्स ही है। तो ये सिचुएशन market equilibrium की तरह मैंने यहां पर लिख दी है। तो इसके लिए मैं लिखूंगा यहां पर डिमांड जितनी है उतनी ही सप्लाई है, इस सिचुएशन में फिल कर दिया। तो ये पॉइंट market equilibrium है। तो क्या इसके अलावा जितने भी सिचुएशन है वो सब market equilibrium नहीं है? हाँ बिल्कुल नहीं है। तो वो है क्या, वो बता रहा हूं। देखो जब प्राइस वन रुपी है किसी कमोडिटी का जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो वन रुपी पे डिमांड फिफ्टी है, सप्लाई टेन है, यानी यहां पर डिमांड फिफ्टी सप्लाई टेन, तो डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है। ठीक है, जब प्राइस टू रुपीज हो जाता है तो डिमांड फोर्टी है, सप्लाई ट्वेंटी है, यानी यहां पर भी डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है। तो इन दोनों सिचुएशन में डिमांड ज्यादा है, ज्यादा को बोलते हैं एक्सेस, तो जो ज्यादा है उसके नाम से इन दोनों सिचुएशन का नाम पड़ गया excess demand. Guys excess demand. तो एक्सेस डिमांड यहां से पता लगता है कि वो सिचुएशन होती है जब मार्केट की डिमांड ज्यादा है और मार्केट में सप्लाई कम है किसी भी कमोडिटी की जिसकी हम बात कर रहे हैं। ओके, फिर नीचे उतरो, तीन प्राइस पे दोनों बराबर है तो market equilibrium. जब प्राइस चार हो जाता है तो डिमांड देखो प्राइस बढ़ता जा रहा है तो डिमांड कम होती जा रही है ना, तो डिमांड बेचारी कम हो गई, ट्वेंटी पे रह गई, सप्लाई बढ़ गई है, फोर्टी पे रह गई है, तो यहां पर डिमांड की वैल्यू कम है, सप्लाई की वैल्यू ज्यादा है, दैट इज वाई सप्लाई ज्यादा है तो एक्सेस सप्लाई नाम दे दिया इसको। फिर देखिए जब प्राइस फाइव हो गया तो डिमांड टेन है और सप्लाई फिफ्टी है, again here demand is less than supply, तो this situation is called excess supply. तो गाइस इस टेबल का स्क्रीनशॉट लेना बनता है, पहले स्क्रीनशॉट ले लो और इस टेबल में ही पांचों कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करके बता दिए। देखिए ये एक्सेस डिमांड, फिर दूसरा market equilibrium, तीसरा एक्सेस सप्लाई, तीन कंसेप्ट ये गिना है मैंने। अब चौथे नंबर का इक्विलिब्रियम प्राइस तीन रुपए है यहां पर। इक्विलिब्रियम प्राइस सर होता क्या है ये तो बताओ पहले। तो बाबू इक्विलिब्रियम प्राइस वो प्राइस होता है जहां पर मार्केट में डिमांड और सप्लाई दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो बस वो प्राइस, बहुत सारे प्राइस थे, तीन रुपए चूज कर लिया जहां पर दोनों एक दूसरे के बराबर है। देन पांचवें नंबर का कॉन्सेप्ट है इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। तो दोस्तों इक्विलिब्रियम क्वांटिटी वही क्वांटिटी है जो डिमांड की भी है और सप्लाई की भी है इक्विलिब्रियम वाली सिचुएशन में, क्योंकि इक्विलिब्रियम वाली सिचुएशन में दोनों क्वांटिटी एक दूसरे के बराबर ही होती है। Thirty unit is equilibrium quantity in this case. कुछ स्टूडेंट्स ये भी सोच रहे होंगे सर ये तो आपने अपनी मर्जी से कोई भी टेबल बना ली, मान लो हम ऐसी टेबल बनाते जहां पर डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर ना दिखाई देती, कुछ और वैल्यू लेकर, तो क्या फिर सिचुएशन होती? तो गाइस देखो आपको टेबल वो बनानी है जिसमें market equilibrium दिखाई दे, यानी डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर दिखाई जरूर दे, क्योंकि क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा एक ऐसी टेबल बनाओ जिसमें market equilibrium दिखाई दे। अब तुम उसमें ऐसी टेबल बनाने लग जाओगे जहां इक्विलिब्रियम नहीं दिखाई दे रहा तो वो थोड़ा बेकार हो जाएगा, बेकार क्या पूरा ही गलत हो जाएगा। तो वैल्यू भी कुछ ऐसी इमेजिन करनी है, तो मैंने वही इमेजिन करके चलाऊं, ठीक है गाइस। तो ये सब चीजें एक बार डायग्राम से जरूर देखते हैं। मैं सबसे पहले पकड़ूंगा market equilibrium को। market equilibrium को सबसे अच्छे से देखेंगे पहले। देखिए सिंपल सा डायग्राम बना दिया, वाई एक्सिस पे लिखा है प्राइस और एक्स एक्सिस पे लिख दिया आउटपुट। पेन चेंज कर लेते हैं। ये हमारा डिमांड कर्व, ये हमारा सप्लाई कर्व, जहां पर एक दूसरे को ये कट कर रहे हैं, this point is E, this point is E, so this point is called market equilibrium. पहला कॉन्सेप्ट दिखाई दे गया इस डायग्राम में। इस पॉइंट के सामने जो भी प्राइस है, यहां पर ओपी मान लो, यहां से लेके यहां तक का प्राइस, ये वैल्यूज की, तो ये हो गया इक्विलिब्रियम प्राइस।
आप बोलोगे सर कचरा कर रहे हो डायग्राम का, कचरा होने तो कोई दिक्कत नहीं है, और अच्छे से अगले पेज पे बताऊंगा, ठीक है। इसके सामने जो भी क्वांटिटी है यहां पर ये, ये क्वांटिटी है इक्विलिब्रियम क्वांटिटी। तीन कॉन्सेप्ट दिखाई दे गए, दो रह गए यहां पर, एक्सेस डिमांड और एक्सेस सप्लाई, वो दोनों भी बता रहा हूं, ठीक है ना, वो दोनों भी बता रहा हूं, लेकिन उसको बताने से पहले खुद ये डायग्राम बना लेते हैं अच्छे से। देखिए ये वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, यहां पर ये मार्केट डिमांड कर्व जिसका नाम डीडी है, आप मार्केट डिमांड बोलना, इंडिविजुअल मत बोलना। ये मार्केट सप्लाई कर्व जिसका नाम एस एस है, और दिस इज इक्विलिब्रियम पॉइंट, और यहां पर इक्विलिब्रियम प्राइस जो कि ओपी है, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी जो कि ओक्यू है, यानी ओ से लेकर क्यू तक है, ठीक है। और ये चीजें मैंने मेंशन कर दी, नॉर्मली ऐसा ही पहले डायग्राम बनाया हुआ था, ठीक है। अब यहां पर मुझे दिखाना है एक्सेस डिमांड। तो देखो एक्सेस डिमांड मतलब डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है। ऐसा होता कब है? पुरानी टेबल पे आ रहे, देखो गाइस ये टेबल है, एक्सेस डिमांड ये थी। ऐसा होता कब है? ऐसा तब होता है जब मार्केट में डिसाइड किया हुआ ये तीन रुपए प्राइस जो इक्विलिब्रियम प्राइस है ये ज्यादा लग रहा हो और उससे कम पर ट्रेड चालू हो, यानी जो चीज तीन रुपए में डिसाइड हुई है कि बिकेगी, लोग उसको एक रुपए या दो रुपए में बेच रहे हैं, तो जब इतने सस्ते में बेच रहे हैं तो बायर्स खरीदने के लिए ज्यादा एक्साइटेड है और खरीदने चले जाएंगे, तो यानी वहां पर डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है। तो कोई पूछे कि एक्सेस डिमांड कब होती है, तो हम आंसर देंगे एक्सेस डिमांड तब होती है जब मार्केट में जो प्रिवेलिंग प्राइस है वो कम है इक्विलिब्रियम प्राइस से, तभी होगी, क्योंकि वो प्राइस बहुत कम लगेगा तभी लोग ज्यादा खरीदने जाएंगे, ठीक है। उसके अपोजिट मार्केट में एक्सेस सप्लाई कब होती है, तो मार्केट में एक्सेस सप्लाई तब होती है जब जो ये प्राइस है चार और पांच रुपए, ये वाला प्राइस चल रहा हो मार्केट में और ये इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है, इक्विलिब्रियम प्राइस से ज्यादा है। इसकी और डिटेल पढ़ेंगे, स्पेशली इन दोनों को पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी हाल फिलहाल के लिए थोड़ा सा देखना है, जैसे जैसे वीडियो का अंत आता रहेगा इनको अच्छे से पढ़ाऊंगा। तो गाइस देखो जैसे कि ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, अगर मार्केट में इसकी ज्यादा कोई भी प्राइस चल रहा होता, मान लो यहां पर कोई प्राइस चल रहा होता, तो उसके सामने की सिचुएशन मैं ले लेता हूं, ये आप डिजाइन मत बनाना, स्ट्रेट लाइन बना लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये सिचुएशन होती है एक्सेस सप्लाई, ठीक है। और क्लियर कर रहा हूं बाबू, इतना अभी हाल फिलहाल के लिए इस डायग्राम के लिए इतना ही चाहिए। इसके नीचे जो सिचुएशन होगी, यानी इस इक्विलिब्रियम प्राइस से नीचे, वो होगी एक्सेस डिमांड। ऐसे आपको डायग्राम बनाना है, और जो ये ई पॉइंट है इसको market equilibrium लिखना है, अब क्वेश्चन क्या आएगा? क्वेश्चन ये आएगा, बताओ market equilibrium क्या होता है, डायग्राम से एक्सप्लेन करो। या फिर क्वेश्चन आ सकता है explain the determination of equilibrium price in a perfectly competitive market. तो आपने उसका आंसर मैनेज करना है, ये डायग्राम का स्क्रीनशॉट ले लो। यहां पर बस एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी आप मेंशन करना इन यूनिट्स, वाई एक्सिस पे प्राइस आप मेंशन करना इन रुपीस या इन यूनिट्स, जैसे भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या आएगा? क्वेश्चन ये रहा, explain how equilibrium price is determined under perfectly competitive market. तो आंसर का जो फॉर्मेट इस्तेमाल करेंगे आप, पहले इक्विलिब्रियम प्राइस का मीनिंग लिखेंगे, फिर मार्केट डिमांड क्या होती है, मार्केट सप्लाई क्या होती है, फिर ये डायग्राम बनाना जो मैंने अभी बना के दिखाया, डायग्राम को एक्सप्लेन करना बहुत जरूरी है, और फाइनली लास्ट में कंक्लूजन, कंक्लूजन में बताओगे कि कितना इक्विलिब्रियम प्राइस है। देखो मैं सब बताता हूं, ठीक है, ये देखिए, ये तो कंक्लूजन बताओगे, therefore OP is the equilibrium price where market demand is equal to market supply, ठीक है। अब ये जो मैंने आपको सब कॉन्सेप्ट्स कराए हैं उसकी डेफिनेशंस पे ध्यान दे सकते हो। market equilibrium की डेफिनेशन क्या लिखनी है आपने, इक्विलिब्रियम प्राइस की definition, equilibrium quantity, excess demand, excess supply, सबकी जो मैंने बोली है डेफिनेशन वही है। मैं हट जाता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट जरूरी है, ठीक है, इजी लैंग्वेज में ही है। <clears throat> तो गाइस यहां तक मैं मानता हूं कि हमने market equilibrium का कॉन्सेप्ट कर लिया, ठीक है, बहुत इजी है, छोटा सा ही कॉन्सेप्ट है। अब करेंगे एक्सेस डिमांड और एक्सेस सप्लाई के कॉन्सेप्ट्स, यानी वो सिचुएशन जहां पर मार्केट डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर नहीं होती। नॉर्मली देखिए, जब डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर है तो इक्विलिब्रियम है, यानी market equilibrium है। जब ये दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है तो क्या है? तो दो सिचुएशन है बाबू, या तो डिमांड सप्लाई से ज्यादा होगी या डिमांड सप्लाई से कम होगी। अगर डिमांड सप्लाई से ज्यादा है तो this situation is called excess demand, अगर डिमांड सप्लाई से कम है तो इस सिचुएशन को बोलेंगे एक्सेस सप्लाई, ठीक है। अब एक्सेस डिमांड को ले लो, डिमांड बहुत सारी है, सप्लाई उतनी अवेलेबल नहीं है मार्केट में, तो यहां पर बोलेंगे कि चीजों की कमियां हो गई हैं, शॉर्टेज हो गई है, तो एक्सेस डिमांड को शॉर्टेज भी बोलते हैं। ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर होना जरूरी है। ऐसे ही एक्सेस सप्लाई में माल बहुत सारा अवेलेबल है लेकिन लोग खरीदना नहीं चाह रहे, डिमांड कम है, तो यहां पर बोलेंगे फालतू का सरप्लस। सरप्लस मतलब मान लो कि एडिशनल एक्स्ट्रा माल बच गया, तो एक्सेस सप्लाई को सरप्लस सिचुएशन भी बोलते हैं, ठीक है। हम ध्यान देंगे एक्सेस डिमांड पे सिर्फ, ठीक है। Excess demand is very important guys. Excess demand is like, मैं आपको बताऊं, मानो कि आपका बर्थडे है, ठीक है, सिचुएशन एज्यूम करो, आपको अपने पेरेंट्स से कुछ पैसे चाहिए सेलिब्रेट करने के लिए, अपने फ्रेंड्स वगैरह को पार्टी देने के लिए। पापा के पास गए, पापा से आपने बोला कि पापा 2000 का नोट दे दो, बर्थडे है मेरा, पार्टी करनी है। पापा ने बोला बेटा 2000 नहीं मिलेंगे, मिलेंगे तुझे 500 रुपए। तो दिमाग में क्या आया, ओहो यार ये दिक्कत हो गई, डिमांड की थी हमने 2000 की, सप्लाई हुई है 500 रुपए की। तो this situation is called excess demand, ठीक है, आपको खुद को फील होनी चाहिए। ऐसे में क्या है, ये सप्लाई बेचारी 500 रुपए, आपकी डिमांड थी ऊपर दो हजार रुपए, ठीक है, ये सिचुएशन एक्सेस डिमांड है। अब इस सिचुएशन को डायग्राम से समझते हैं, ठीक है, ये सिचुएशन में होता क्या एक्चुअली, इसकी एक्सप्लेनेशन पहले करेंगे फिर डायग्राम पे आएंगे, ठीक है, मतलब कॉन्सेप्ट करेंगे फिर डायग्राम पे आएंगे। देखो एक्सेस डिमांड यानी डिमांड ज्यादा सप्लाई कम। तो दोस्तों ऐसे में होता क्या है, पूरी प्रॉपर्टीज इस सिचुएशन की समझनी जरूरी है। डिमांड बहुत ज्यादा हो गई मार्केट में, बायर्स बहुत ज्यादा सामान खरीदना चाह रहे हैं, सेलर्स के पास उतना सामान अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे में सेलर्स को जरूर दिखाई देता है कि ये तो कंपटीशन खुद बायर्स में ही हो गया, बायर्स ही बोल रहे हैं मुझे दो मुझे दो मुझे दो, ठीक है। ऐसे में सेलर्स के पास चांस है कि वो कमोडिटी का प्राइस बढ़ा दें, तो इसका रिजल्ट ही क्या निकलता है, प्राइस बढ़ जाता है। ऐसा कुछ नहीं है कि डिमांड और प्राइस में रिलेशन है, बस वो डिमांड बहुत ज्यादा थी उसकी वजह से बायर्स में कंपटीशन बढ़ा और मार्केट में प्राइस बढ़ गया। तो गाइस जब प्राइस बढ़ता है तो उसके दो इफेक्ट होते हैं। प्राइस के बढ़ने से अब डिमांड कम हो जाएगी जो कि पहले ज्यादा थी, फिर प्राइस के बढ़ने से लॉ ऑफ सप्लाई बोलता है सप्लाई बढ़ जाएगी जो कि पहले कम थी, तो ये कम वाली चीज तो बढ़ती रहेगी और ये ज्यादा वाली चीज कम हो जाएगी। तो ऐसा तब तक चलता रहेगा जब तक ये दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं आ जाते। तो डिमांड और सप्लाई लास्ट में एक दूसरे के बराबर आ जाते हैं परफेक्ट कंपटीशन में। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, how equilibrium is re achieved under perfectly competitive market when there is a situation of excess demand. तो हमें ये पूरी स्टोरी एक्सप्लेन करनी होगी जो मैंने आपको बताई है। रिटर्न फॉर्म में भी आपको बताऊंगा, बिल्कुल आपको सब कुछ लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन एक बार दिल से समझनी बनती है। ये तो एक्सेस डिमांड है गाइस, डायग्राम इसका बहुत जरूरी है, डायग्राम देख लेते हैं जी। अब प्रॉपर ये डायग्राम एक्सेस डिमांड का ही बन रहा है, यहां पर प्राइस, यहां पर क्वांटिटी, ठीक है ना, ये X axis Y axis, this is your market demand curve, this is your market supply curve, this is equilibrium point, this is equilibrium price, OQ is equilibrium quantity. यहां पर देखो, अगर इक्विलिब्रियम प्राइस ये जो है ओपी, इससे कम वाले प्राइस पर ट्रेड हो रहा होगा, यानी सस्ते में मार्केट में सामान बेचा जा रहा होगा, तो बायर्स ज्यादा सामान खरीदने के लिए एक्साइटेड होंगे। कोई भी प्राइस ले लो इससे नीचे, मैंने ये वाला पॉइंट ले लिया, मान लो ओपी वन, साफ सुथरा नहीं दिखाई दे रहा तो ये ओपी वन, ठीक है ना, इस पर डिमांड कितनी है और सप्लाई कितनी है ये चेक कर लेते हैं। तो भाई इस प्राइस को हिट करो, जो भी कर्व पहले आ रहा है ये सप्लाई कर्व है, तो ये बताएगा कि सप्लाई कितनी है, ओ क्यू एस इतनी सप्लाई है। इसी प्राइस को आगे हिट करो, ये डिमांड कर्व है, तो डिमांड कितनी है यहां पर, यहां पर नाम दे लो ओ क्यू डी। तो गाइस डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो that's why ये जो गैप है यहां से लेकर यहां तक, ये गैप एक्सेस डिमांड है, यानी डिमांड ज्यादा सप्लाई कम। यही गैप और यही गैप दोनों एक दूसरे के बराबर है, तो यहां हम मार्क कर सकते हैं इस गैप को या इस गैप को, दोनों एक्सेस डिमांड है। थोड़ा डिजाइन बना के ऐसे लिख लो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंपल वैसे ही नॉर्मली मार्क कर दो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको बोलेंगे एक्सेस डिमांड, या आपका मन करे तो आप इसको शॉर्टेज भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एक्सेस डिमांड ही होता है ये। तो guys this is the diagram of excess demand. यहां पर डिमांड कर्व का नाम डी डी, सप्लाई कर्व का नाम एस एस लिखना जरूरी है, और इक्विलिब्रियम पॉइंट ई, ठीक है ना। और यहां पर यह मेंशन भी कर देना E is market equilibrium point. अब ये सिंपल एक्सेस डिमांड का डायग्राम हो गया। अभी स्क्रीनशॉट नहीं लेना, स्क्रीनशॉट बताऊंगा तब लेना है, अभी कुछ बातें बतानी और जरूरी है। ये नॉर्मल एक्सेस डिमांड का डायग्राम है, लेकिन जब भी आपसे एक्सेस डिमांड को एक्सप्लेन करने के लिए बोले तो आप उसमें यह जरूर बताना कि एक्सेस डिमांड तो ये सिचुएशन है, लेकिन फाइनली धीरे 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 ये इक्विलिब्रियम अचीव कर लेगी और ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। कैसे, दोबारा देखो, यहां पर क्या है कि डिमांड ज्यादा सप्लाई कम, तो फिर वही स्टोरी कि डिमांड ज्यादा है तो बायर्स के बीच में कंपटीशन है, तो अब यहां पर सेलर्स प्राइस बढ़ा देंगे, तो ये मान लो प्राइस कम है, धीरे धीरे प्राइस बढ़ने लगेगा। प्राइस बढ़ने से डिमांड बढ़ती है दोस्तों, बढ़ती है बिल्कुल। पेन चेंज कर लेते हैं, कुछ नया दिखना चाहिए तुम्हें। देखो पहले डिमांड, प्राइस बढ़ने से डिमांड कम होती है, ठीक है, पहले डिमांड इतनी धीरे धीरे कम होने लग जाएगी। अब ये प्राइस बढ़ रहा है, प्राइस बढ़ने से सप्लाई बढ़ती है, तो सप्लाई पहले कम थी अब ज्यादा होने लग जाएगी। ऐसा तब तक होगा जब तक यहां पर बात नहीं बन जाती इस क्यू वाले पॉइंट पे। फिर दोबारा डिमांड कर्व पे यहां थे तो डिमांड कम होती होती ऐसे पीछे जाएगी, सप्लाई पे यहां थे सप्लाई बढ़ती बढ़ती यहां जाएगी, तब तक जब तक ये ई पॉइंट अचीव नहीं हो जाता, यानी मार्केट इक्विलिब्रियम is रीअचीव्ड। तो ये पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा आपको। अब स्क्रीनशॉट ले लो, ये एरो बना देना, थोड़ी सी एरो से थोड़ा पता लग जाता है कि हाँ भाई डायग्राम क्या बोलना चाह रहा है, ठीक है ना। इसकी एक्सप्लेनेशन देख लो guys. Excess demand refers to a situation when market demand for a commodity is more than market supply. This is the definition. इसको शॉर्टेज भी बोलते हैं। और ये होती कब है, यानी एक्सेस डिमांड क्या होती है ये क्वेश्चन अलग है, एक्सेस डिमांड कब होती है ये क्वेश्चन अलग है, दोनों क्वेश्चन अलग अलग है। तो एक्सेस डिमांड कब होती है, when prevailing market price, prevailing मतलब जो मार्केट में प्राइस चल रहा है, existing price, market price of a commodity is less than equilibrium price. देखो डायग्राम में देख लो वापस, ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, ये प्रिवेलिंग मार्केट प्राइस है। जब ये कम होगा इससे तो मार्केट में एक्सेस डिमांड हो जाएगी। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो इसके साथ एसोसिएटेड है, अटैच है, वो एक्सेस डिमांड की इंप्लीकेशंस क्या है, कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, इसके रिजल्ट्स क्या है, या फिर ये एक्सेस डिमांड वापस मार्केट का इक्विलिब्रियम रिस्टोर कैसे करती है, ये बताना है। तो देखिए दो पॉइंट में बता दिया, इसकी कॉन्सिक्वेंसेस बेसिकली आप इसको बोल सकते हो। तो क्या होता है, excess demand leads to an increase in competition among buyers. साफ पता है डिमांड ज्यादा है तो लगता है बायर्स के बीच में कंपटीशन बढ़ गया है, which gives a chance to sellers to raise the price, जिसकी वजह से वो प्राइस बढ़ाने की कोशिश करेंगे, हेंस प्राइस राइजेस। तो बाबू ये प्राइस बढ़ गया तो लॉ ऑफ डिमांड के हिसाब से डिमांड कम हो जाएगी। तो क्या है, due to rise in price demand will fall, demand कम हो गई।
And supply will rise, supply बढ़ गई, तब तक till market demand becomes equal to market supply and market equilibrium is re-attained, re-achieved, simple achieved, कुछ भी लिख लो लैंग्वेज, ठीक है ना, ये इसकी एक्सप्लेनेशन है। तो I hope ये एक्सेस डिमांड आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं एक्सेस सप्लाई की तरफ। एक्सेस सप्लाई जानना बहुत जरूरी है और पानी पीना भी बहुत जरूरी है, पानी भी पीना बहुत जरूरी है दोस्तों। कंसेप्ट इजी लगने लग जाएंगे, पहले बता दूं आपको। लग रहा है कि मैं बहुत ज्यादा फास्ट पढ़ा रहा हूं तो स्पीड थोड़ी सी स्लो करके एडजस्ट कर लो यार। अगर लग रहा है नहीं तुम ज्यादा एक्सपर्ट हो और मैं थोड़ा धीरे पढ़ा रहा हूं, तो भाइयों बहनों फ्रेंड्स आप इसकी स्पीड को थोड़ा बढ़ा लो या कम कर लो, सब कुछ तुम्हारे हाथ में है, एडजस्टमेंट तुम्हारे हाथ में है। दो चीजें कर लिया, market equilibrium कर लिया है और एक्सेस डिमांड कर लिया। अब एक्सेस सप्लाई के बारे में पहले कॉन्सेप्ट समझा दूंगा, फिर डायग्राम पे आएंगे, फिर ऐसे ही उसकी मीनिंग और कॉन्सिक्वेंसेस करेंगे, फिर ये क्लास खत्म हो जाएगी, ठीक है ना। इसके बाद देखते हैं एक्सेस सप्लाई। तो हाँ ये रही एक्सेस सप्लाई, भाई ये तो बताना ही भूल गया कि एक्सेस सप्लाई लिखा भी है मैंने, ठीक है। तो एक्सेस सप्लाई वो सिचुएशन है जहां पर सप्लाई थोड़ी ज्यादा है मार्केट की डिमांड से। ऐसे में क्या है, सेलर्स के पास बहुत सारा सामान है लेकिन बायर कह रहे हैं मैं नहीं खरीद रहा, मैं नहीं खेल रहा। <laughs> तो ऐसे में क्या लगता है, जो खिलाने वाला है यानी जो सामान बेचने वाला है वो कहता है यार मेरा तो सामान बच जाएगा, नहीं बिकेगा, तो वो उतना सामान नहीं बेच पाता जितना वो बेचना चाहता है। ऐसे में उसको वो अनसोल्ड इन्वेंट्री को क्लियर ऑफ करने के लिए यानी अनबिके सामान को बेचने के लिए आ, अपना प्राइस कम करना पड़ता है ताकि वो बिकने लगे। तो ऐसे में सेलर के पास, बेचारे के पास कंपटीशन बढ़ जाता है, सारे सेलर्स धीरे धीरे प्राइस को कम करेंगे। अब इसके दो इफेक्ट होंगे। लॉ ऑफ डिमांड पे क्या होता है, प्राइस कम होने से डिमांड बढ़ने लग जाएगी और ये प्राइस कम हो रहा था सप्लाई कम होने लग जाएगी। तो देखिए ये जो सप्लाई ज्यादा थी ये कम होगी और जो डिमांड कम थी वो ज्यादा होने लगेगी, तब तक जब तक ये दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं आ जाते और इक्विलिब्रियम दोबारा अचीव नहीं हो जाता। यही पूरी कहानी डायग्राम के हिसाब से समझाना चाहता हूं मैं आपको, ठीक है। पहले कर लेंगे बाबू पेन चेंज, फिर आ जाएंगे। ओहो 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 ओहो, बेचारी लड़की से कोई गलती हो गई, मतलब पेरेंट्स ने बोला था आ, कि शरारत नहीं करनी, बेचारी ने गलती कर दी और उम्मीद थी कि इसको एक चाटा लगेगा, घर जाके पापा से पिटूंगी मम्मी से पिटूंगी, एक चाटा लगेगा, उम्मीद थी, ठीक है, ये उम्मीद थी, लेकिन असली में लग गए उसको पांच। देख लो नेताजी बोल रहे पांच चाटे लगे हैं, तो ये हो गई ना एक्सेस सप्लाई। उम्मीद थी एक थप्पड़ की, लग गए पांच थप्पड़, यही तो एक्सेस सप्लाई है, यही एक्सेस सप्लाई है। फिर देखो सिंपैथी मिल रही है घर में, यानी डिमांड उसने की थी कि एक ही चाटा लगना चाहिए, लग गए बाबू पांच, ठीक है, तो ये एक्सेस सप्लाई हो गई। आप इमेजिन करके देख सकते हो, कॉन्सेप्ट ऐसे ही आपके दिमाग में बनना चाहिए। तो गाइस ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस पे प्राइस लिखेंगे, एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी लिखेंगे तुम्हारे हाथ में वो। ये मार्केट डिमांड कर्व मैंने बना दिया, इसका नाम डीडी लिखा। ये मार्केट सप्लाई कर्व मैंने बना दिया, इसका नाम एस एस लिखा।
यहां पर इक्विलिब्रियम प्राइस ओपी, यहां पर इक्विलिब्रियम क्वांटिटी ओक्यू, और ये जो ई है ये market equilibrium, ठीक है। अब इसमें यह बताना चाहता हूं कि इक्विलिब्रियम प्राइस ओपी, ये तो इक्विलिब्रियम प्राइस है, लेकिन एक्चुअली जो प्रिवेल कर रहा है मार्केट में, जिस पर ट्रेड हो रहा है, वो इससे कम भी हो सकता है, इससे ज्यादा भी हो सकता है। अगर इससे ज्यादा पर ट्रेड होना शुरू हुआ तो क्या होगा, बायर्स तो खरीदेंगे नहीं क्योंकि महंगा लगेगा, सेलर्स को मजा आएगा, अच्छा ज्यादा प्राइस है मतलब हमारा प्रॉफिट भी ज्यादा होगा, तो वो ज्यादा सप्लाई करने की कोशिश करेंगे। सप्लाई का मतलब सेलिंग नहीं होता, आपको सप्लाई वाले चैप्टर की वीडियो देखनी चाहिए। सप्लाई का मतलब बेचने की इच्छा होता है। जब प्राइस बहुत ज्यादा है तो वो अपनी दुकान पे स्टॉक ज्यादा रखेंगे, ठीक है, क्योंकि बेचने की इच्छा ज्यादा करेगी, प्रॉफिट मार्जिन अच्छा मिलेगा। तो मान लो इससे ऊपर कोई प्राइस है, ये ओपी वन, इस पर ट्रेड हो रहा है, तो यहां पर डिमांड और सप्लाई को जरा चेक करते हैं। इस लाइन को आगे हिट करो किसी भी कर्व पे, डिमांड कर्व है तो ये बताएगा कि डिमांड कितनी है। मान लो ओ क्यू डी इतनी डिमांड है इस प्राइस पे, सप्लाई कितनी है, आगे ले जाओ लाइन, ये रही सप्लाई, ओ क्यू एस सप्लाई है। तो यहां पर ये दिखाई देता है कि सप्लाई ज्यादा है, ये डिमांड कम है, तो ये जो गैप है ये गैप एक्सेस सप्लाई है। आप इसको ऊपर इस वाले गैप से भी दिखा सकते हो ऐसे सिंपल, या थोड़ा सा ऐसे डिजाइन बनाना चाहो तो भी चल जाएगा। गाइस इसको एक्सेस सप्लाई बोलो या बोलो सरप्लस, एक ही बात है, ठीक है। अब इसके बारे में कॉन्सेप्ट में तुम्हें क्या क्या बताना है, एक तो इसकी डेफिनेशन बतानी है, फिर ये इसका दूसरा नाम क्या है, ये कब होती है, ये तब होती है जब प्रिवेलिंग मार्केट प्राइस ज्यादा हो और इक्विलिब्रियम प्राइस कम हो, ये तब होती है, ठीक है ना। फिर इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, कॉन्सिक्वेंसेस ही मैंने आपको बताए थे, कॉन्सिक्वेंसेस देख लीजिए, अभी बताता हूं, पहले स्क्रीनशॉट ले लो इसका, है ना, स्क्रीनशॉट लेना जरूरी है, ठीक है। अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे देखो, सप्लाई ज्यादा है, डिमांड कम है, ठीक है ना। ऐसे में सेलर के बीच में कंपटीशन है, वो अपना सामान बेचने के लिए प्राइस को कम कर देंगे, प्राइस कम करेंगे तो डिमांड बढ़ने लग जाएगी, डिमांड बढ़ने लग जाएगी तो दिखाओ सर डायग्राम में दिखाओ डिमांड कैसे बढ़ने लग जाएगी, तो यही मैं आपको दिखाना चाह रहा था। प्राइस अगर यहां से अनबिके सामान को बेचने के लिए प्राइस कम कर रहे हैं तो डिमांड जो कम थी ये ये बढ़ने लग जाएगी। डिमांड कहां पर और कम थी, ये थी ना कम, ये बढ़ने लग जाएगी, ऐसे बढ़ती है डिमांड, ठीक है। और सप्लाई जो ज्यादा थी वो कम होने लग जाएगी, सप्लाई यहां पर थी तो नीचे जाके कम होने लग जाएगी। ऐसा तब तक होगा जब तक ये वाला मार्केट इक्विलिब्रियम पॉइंट या इक्विलिब्रियम क्वांटिटी रीअचीव ना हो जाए। ये बताना है, कैसे बताना है, कैसे लिखना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब कंप्लीट हुआ है डायग्राम, देखिए सबसे पहले definition, excess supply refers to a situation when market demand for a commodity is less than market supply. कुछ भी लिख लो, market demand is less than market supply, या फिर market supply is more than market demand, कुछ भी लिख लो चलेगा। इसको सरप्लस भी बोलते हैं। और ये होता कब है, it occurs when prevailing market price of a commodity is less than more than its equilibrium price, ठीक है ना। एडजस्ट कर लेना, जो बोलता हूं जो लिखता हूं उसमें कोऑर्डिनेशन भी बनाना जरूरी है, आप समझ सकते हो, ठीक है। हाँ जी, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, इसकी इंप्लीकेशन क्या है, इफेक्ट क्या है, रिजल्ट क्या है। तो देखो क्या होता है, under this situation sellers are unable to sell whatever they want, ठीक है, इतना नहीं बेच पाते जितना चाहते हैं। तो it leads to increase in competition among sellers and hence price start falling, price बेचारा कम होने लग जाएगा क्योंकि माल उनको बेचना ही है हर हालत में। So due to fall in the price demand will rise, demand बढ़ने लग जाएगी, लॉ ऑफ डिमांड बोलता है, and supply will fall, supply कम होने लग जाएगी, लॉ ऑफ सप्लाई बोलता है। तब तक till market demand becomes equal to market supply, जब तक ये दोनों एक दूसरे के बराबर नहीं हो जाते, मार्केट डिमांड और सप्लाई मार्केट फोर्सेस है, ठीक है। And market equilibrium is achieved, attained, reattained, reachieved, कुछ भी लिख लो। So this was the concept of excess supply guys. मैंने आपको क्या कराया यहां पर, सिंपली market equilibrium की पूरी एक्सप्लेनेशन करा दी, ठीक है, एक्सेस डिमांड की पूरी एक्सप्लेनेशन करा दी, एक्सेस डिमांड की पूरी एक्सप्लेनेशन करा दी, साथ में इक्विलिब्रियम प्राइस और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी के कॉन्सेप्ट भी डिस्कस कर लिए हैं आप लोगों से, ठीक है। इस हिसाब से यूनिट फोर का जो फॉर्म्स ऑफ मार्केट हमने स्टार्ट किया था, ये चैप्टर टू खत्म हो गया। चैप्टर वन में परफेक्ट कंपटीशन की फीचर्स बताई थी, चैप्टर टू में market equilibrium के बारे में सब कुछ बता दिया। चैप्टर थ्री में आपको बताऊंगा कि क्या जो मार्केट में प्राइस डिसाइड होता है उस पर असलियत में ट्रेड होता है या नहीं, यानी बीच में सरकार इंटरफेयर करती है प्राइस को डिसाइड करने के लिए, तो गवर्नमेंट करती है प्राइस को कंट्रोल। तो गाइस प्राइस कंट्रोल में सरकार का क्या रोल है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे आजकल क्वेश्चन बन रहे हैं, मैं देख रहा हूं। तो इस वीडियो लेक्चर में आपको इतना ही करा के इसको यहीं खत्म करता हूं। मैं इस वीडियो लेक्चर को खत्म कर रहा हूं, आप जरूर देखना इसको, दूसरी बार भी देखोगे तो आपको थोड़ा और कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। अपना प्यार दोस्तों बनाए रखो, मुझे साथ मिलता है तुम्हारा जब तुम वीडियोस को देखते हो, मुझे पता लगता है कि इतना अच्छा तुम रेस्पॉन्स दे रहे हो ना, दिल को बिल्कुल छू रहा है, ठीक है। ये प्यार बनाए रखो, मैं कंटिन्यूएशन में कंटेंट लेकर आता रहूंगा। तो आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही, थैंक यू सो मच, नमस्कार।